आज हम भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के लिखे हुए एक निबंध को पढ़ने जा रहे हैं। यह निबंध उन्होंने दिसंबर अठारह सौ चौरासी में 1884 में बलिया के ददरी मेले के अवसर पर आर्य देश उपकारिणी सभा में भाषण देने के लिए लिखा था। और उस समय देश की स्थिति क्या थी, आइए उसे पहले समझते हैं। भारतेंदु जी के समय देश की स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। देश में बहुत सी कुरीतियाँ फैली हुई थी, सामाजिक विषमताएँ थीं। देश की सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक स्थिति पिछड़ी हुई थी। देश पर अंग्रेज़ों का शासन था। अंग्रेज़ हमारा सारा कच्चा माल सस्ते में खरीद कर अपने देश भेज देते थे और वहाँ का माल हमारे देश में मनमानी कीमत पर बेचते थे। उससे हुआ क्या कि यहाँ लोगों के उद्योग धंधे ठप होने लगे, खेती बिगड़ गई और सबसे ज़्यादा जो प्रभाव पड़ा देश की आम जनता पर पड़ा। देश की आर्थिक स्थिति कमज़ोर होने लगी और देश की जो आम जनता है उसका तो दोहरे स्तर पर शोषण हो रहा था। एक तो उच्च वर्ग सामंतवादी सोच के कारण उनका शोषण किया करता था और दूसरा अब अंग्रेज़ किया करते। तो भारतवासी अपना गौरवशाली इतिहास लगभग भूल ही चुके थे और उनमें उत्साह का संचार करने के लिए उन्होंने यह भाषण लिखा। भारतवासी जो अकर्मण्यता की ओर रुख कर चुके थे, आलसी हो गए थे, तो उनमें एक बार फिर से उत्साह बढ़ाने के लिए, कि उत्साह का संचार करने के लिए उन्होंने ये भाषण लिखा ताकि वे फिर से देश को उन्नति के रास्ते पर ले जा सकें। भारत का तो गौरवशाली अतीत है और आज भी अगर हम मुड़ कर देखें तो जिस ऊंचाई पर कभी भारत हुआ करता था, आज भी हम उस ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाए हैं। इस पाठ में जो हिंदी पढ़ने को आपको मिलेगी वह कई साल पहले बोली जाने वाली हिंदी है और जैसे मैंने पहले बताया लगभग डेढ़ सौ साल पुराना लिखा यह भाषण है। उस समय जैसी बोलचाल की भाषा थी, जैसी हिंदी बोली जाती थी, वैसा ही इसमें लिखा गया है। तो आपको कहीं-कहीं ऐसा लगेगा कि अरे कहीं प्रिंटिंग मिस्टेक है या मैं गलत बोल रही हूँ, गलत उच्चारण कर रही हूँ, ऐसा नहीं है। आपने कक्षा ना नाइन्थ में नाना साहब की पुत्री मैना, उसमें भी कुछ इसी प्रकार की हिंदी पढ़ी होगी। तो कुछ कुछ वही उसी समय की, उसी काल की हिंदी यहाँ भी है। इसमें कुछ ऐसे शब्द हैं जो आपको लगेगा कि सुनने में कुछ अलग हैं। जैसे हम आज मेहनत बोलते हैं हार्डवर्क को, तो मेहनत कहा जाता था पहले। इसी तरह छिन प्रतिछिन, तिहवार, पहचान कर, मूछें, फ्रांसिस, बढ़ाए, दिया सलाई, किताबें, संभाला, हम संभाला बोलते हैं, संभाला पहले इस तरह से सुनाई देता था बोले जाने वाला यह शब्द। चीज़ें, रखो, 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 क की साउंड आती थी जो पहले पुरानी हिंदी में है। और सुधरेगा, छोड़ो, कहें, करें आदि।
स्क्रीन पर आप भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की तस्वीर को देख सकते हैं। बहुत ही छोटा सा जीवन काल रहा इन, इनका और इस छोटे से जीवन काल में ही इन्होंने हिंदी जगत को बहुत कुछ दे दिया। इनका योगदान अभूतपूर्व है और अविस्मरणीय है। Hindi Nibandh और नाटक की शुरुआत भी इन्हीं से मानी जाती है। अब जो पाठ के रूप में हम पढ़ने जा रहे हैं वह इनके भाषण का एक अंश है और इसमें जो भाषा है सहज है, सरल है और पुरानी हिंदी की उसमें झलक मिलेगी और साथ ही साथ संस्कृत के कुछ उदाहरण भी मिलेंगे, उर्दू के भी आपको शेर पढ़ने को मिलेंगे। तो यहाँ व्यंग्यात्मक शैली में दृष्टांत देते हुए उन्होंने अपनी बात को लोगों तक पहुँचाने का प्रयास किया है। और अगर आप इसे पढ़ेंगे, सुनेंगे, ध्यान से समझेंगे तो आपको लगेगा कि जैसे आज भी ये बातें हमारे हिंदुस्तानियों पर, ख़ास कर युवा वर्ग पर जो टिकटॉक और फेसबुक, व्हाट्सएप में व्यस्त रहते हैं, उन पर बहुत सटीक बैठती है। तो आइए पाठ शुरू करते हैं। भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है? भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है? आज बड़े ही आनंद का दिन है। इस छोटे से नगर बलिया में हम इतने मनुष्यों को बड़े उत्साह से एक स्थान पर देखते हैं। अब उन्होंने जिस दिन यह भाषण दे रहे हैं उस दिन जो एक बड़ी जनसभा वहाँ इकट्ठी हुई है, जनसमूह इकट्ठा हुआ है, उसके उत्साह को देखकर यह बात कही है कि इस छोटे से नगर बलिया में हमने जो लोगों का उत्साह देखा है तो उससे वे बहुत प्रसन्न हैं। इस अभागे आलसी देश में जो कुछ हो जाए वही बहुत कुछ है। अभागा आलसी कौन सा देश? भारत देश। तो भारत देश को उन्होंने कहा है कि यह अभागा देश है, क्योंकि यहाँ रहने वाले भारतवासी आलसी हो गए हैं। ये डेढ़ सौ साल पहले की बात है कि लोग आलसी हो गए हैं और ऐसे आलसियों के देश में अगर कुछ हो रहा है, कुछ यह देश आगे कहीं बढ़ रहा है, धीमी गति से ही बढ़ रहा है, तो ये भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आलसी और निकम्मेपन ने लोगों को घेर रखा है और जहाँ आलसीपन होगा लोगों में, वहाँ देश कैसे आगे बढ़ेगा। तो अगर इसमें कुछ हो रहा है तो वही बहुत है। बनारस ऐसे ऐसे बड़े नगरों में जब कुछ नहीं होता तो यह हम क्यों ना कहेंगे कि बलिया में जो कुछ हमने देखा वह बहुत ही प्रशंसा के योग्य है। क्या देखा उन्होंने प्रशंसा के योग्य? कि लोगों में उत्साह है, उनका भाषण सुनने के लिए लोग आए हुए हैं, राष्ट्रीयता की बातें सुनने के लिए लोग आए हुए हैं। तो यह उत्साह प्रशंसनीय है जो उन्होंने शायद उस समय बनारस में, बनारस बड़ा शहर है बलिया के मुकाबले, तो वहाँ पर उन्होंने लोगों में नहीं देखा था जो इस समय उन्होंने बलिया में देखा। तो ये तुलना करते हुए अपनी बात कह रहे हैं और इसकी तारीफ भी कर रहे हैं और कहते हैं कि इस उत्साह का मूल कारण जो हमने खोजा तो प्रकट हो गया, प्रकट प्रकट स्पष्ट हो गया कि दिख गया कि इस देश के भाग्य से आजकल यहाँ सारा समाज ही ऐसा एकत्र है कि एक तरफ तो उन्होंने देश को अभागा कहा और अब ये कह रहे हैं कि देश का भाग्य है, भाग्य यानी कुछ अच्छा हो रहा है तो ये देश का अच्छा भाग्य है। तो ये कहते हैं कि ये जो लोगों में उत्साह है इसका क्या कारण है? इसका कारण है, जैसे हम एक कोट कहते हैं कि यथा राजा तथा प्रजा, तो जैसा राजा होगा वैसी प्रजा होगी। तो उस क्षेत्र का कलेक्टर एक अंग्रेज अफसर है और उसका नाम है रॉबर्ट। तो रॉबर्ट साहब को याद करते हुए वे कह रहे हैं कि ये सब जो उत्साह है ये रॉबर्ट साहब के कारण, क्योंकि जहाँ का जो मुखिया है वो सजग होगा और जैसा व्यवहार करेगा वैसे ही प्रजा व्यवहार करने लगती है। तो वे कह रहे हैं कि यहाँ इसलिए ऐसा माहौल है क्योंकि यहाँ के कलेक्टर रॉबर्ट हैं। तो इस निबंध में उन्होंने ब्रिटिश की मनमानी, ब्रिटिश सरकार की मनमानी की जहाँ एक तरफ बुराई की है, उसके बारे में उन्होंने उसकी आलोचना की है, तो वहीं उन्होंने उन चीज़ों की भी तारीफ़ की है जिसे अंग्रेज़ों की उन बातों की भी प्रशंसा की है जिसका अनुसरण लोगों को करना चाहिए अगर उन्हें अपनी उन्नति चाहिए तो। तो यहाँ भी कहते हैं कि रॉबर्ट साहब बहादुर जैसे कलेक्टर हों, वहाँ क्यों ना ऐसा समाज हो। तो उनका समाज सजग है क्योंकि वहाँ का कलेक्टर सजग है। तो जिस देश और काल में ईश्वर ने कल इसको अकबर को उत्पन्न किया था, उसी में अबुल फजल, बीरबल, टोडरमल को भी उत्पन्न किया। तो यहाँ अब आगे रॉबर्ट जो अंग्रेज अफसर हैं उनको अकबर के समान कह रहे हैं कि।
जो है वो सबको साथ लेकर चलने वाले हैं। हिंदू, मुसलमान सब, सभी धर्मों को साथ लेकर चलने। आपको याद होगा अकबर ने दीन इलाही नाम का एक धर्म निकाला था जिसमें सभी धर्मों का जो है वो उसमें सभी धर्मों के मतों को और सबको मिला के एक धर्म बनाया था। जो चला तो नहीं, लेकिन उसने एक ऐसा प्रयास किया था। तो यहाँ रॉबर्ट साहब को इस तरह सबको मिला, सबको मिलजुल कर एक साथ आगे लेकर बढ़ने वाला बताया है। और आगे कहा है कि मुंशी चतुर्भुज सहाय, मुंशी बिहारी लाल साहब आदि अबुल फजल और टोडरमल हैं। हमारे हिंदुस्तानी लोग तो रेल की गाड़ियाँ, अब इन्हें क्यों कहा रेल की गाड़ी हिंदुस्तानियों को? आगे की बात भी पढ़ते हैं कि यद्यपि फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास आदि गाड़ी बहुत अच्छी अच्छी और बड़े बड़े महसूल की इस ट्रेन में लगी हैं, पर बिना इंजन के ये सब नहीं चलती। वैसे ही हिंदुस्तानी लोगों को कोई चलाने वाला हो तो ये क्या नहीं कर सकते। अब इन्होंने हिंदुस्तानी लोगों को रेल की गाड़ी कह दिया। रेल की गाड़ी क्या होती है कि बिना इंजन के आगे बढ़ नहीं सकती। कितने ही महंगे और आधुनिक आप उसमें सुविधाओं वाले डब्बे लगा दीजिए और महंगी सुविधाएं देने वाले डब्बे हों उसमें, बड़े-बड़े महसूल की यानी जो बड़े-बड़े टैक्स हैं, तो उस ट्रेन में इतनी सुविधा वाले लगे हैं, महंगे टिकट वाले डब्बे हैं, लेकिन वह गाड़ी बिना इंजन के नहीं चल सकती। तो हिंदुस्तानी भी, हिंदुस्तान में बहुत बुद्धि वाले विद्वान लोग हैं और बड़े शक्तिशाली लोग हैं, लेकिन उन्हें एक नेतृत्व की, एक कुशल नेतृत्व की आवश्यकता है। और उनकी अब ऐसी आदत होगी कि वे अपना, अपने आप आगे आ, कोई इनिशिएटिव जिसे बोलते हैं हम, कि अपने आप आगे आ, नहीं बढ़ना चाहते। वे इंतज़ार करते हैं कि कोई नेता आए और उनको आगे ले जाए या उनको रास्ता दिखाए, तब तक वे ऐसे ही बैठे रहेंगे। तो वही बात कह रहे हैं कि उन्हें प्रतीक्षा रहती है कि कोई उनका नेतृत्व करे, स्वयं से वे आगे बढ़ना नहीं चाहते। अब आगे उन्होंने एक दृष्टांत दिया है रामचरितमानस से कि आपको अगर थोड़ा बहुत या पता होगा हनुमान जी के बारे में, तो एक बार उन्हें शाप मिला था कि जब तक हनुमान जी तो बहुत बलशाली थे और पवन से तेज गति से चलने वाले थे, तो पवन पुत्र थे और उनके बल के बारे में उन्हें स्वयं ज्ञान नहीं होगा, ऐसा उनको शाप मिला था कि जब तक कोई उन्हें उनके बल के बारे में, उनकी सामर्थ्य के बारे में, क्षमता के बारे में याद नहीं दिला देगा, तब तक वे उस बात को भूल जाएंगे, उन्हें उसका ज्ञान नहीं होगा। तो इसी श्राप के चलते हनुमान जी को अपना अपना बल याद नहीं था। और सब जगह ये था कि भी लंका में सीता जी हैं तो अब लंका में सीता जी तक संदेश कौन पहुंचाए, उनका कौन पता करे वहाँ कहाँ पर हैं वे। तो इतना बड़ा समुद्र था और समुद्र को लांघ कर कौन जाएगा, कैसे जाया जाएगा। तो जब इस बात पे चर्चा चल रही थी तब जामवंत जो ऋष रीछ थे, रीछपति, तो उन्होंने हनुमान जी को उनका बल याद दिलाया। और रामचरितमानस की एक चौपाई है, कहई रीछपति सुनो हनुमाना, का चुप साधी रहे बलवाना, पवन तनय बल पवन समाना, बुद्धि विवेक विज्ञान निधान निधाना। तो जामवंत जी ने श्री हनुमान जी से कहा था कि हे हनुमान, हे बलवान, सुनो, तुमने ये क्या चुप साध रखी है? तुम तो पवन के पुत्र हो, पवन के समान चलने वाले हो, तुम्हारे पास तो बुद्धि, विवेक और विज्ञान की खान है। तो उन्होंने हनुमान जी को उनका बल याद कराते हुए आगे अपनी बात कही रखी थी। तब हनुमान जी ने अपनी क्षमता का उपयोग किया था। ऐसी ही कुछ कुछ हालत हिंदुस्तानियों की भी हो गई है, वे अपनी क्षमता को भूल गए हैं। कौन याद दिलाएगा लेकिन? सो बल कौन याद दिलावे, या हिंदुस्तानी महाराजे महाराजे, या नवाब रईस, या हाकिम। तो जैसे आपको पता होगा कि जब अंग्रेज़ों ने अपने पांव पसारने शुरू किए थे हिंदुस्तान में, तो उस समय रियासतें हुआ करती थी, राजा महाराजाओं का भी शासन था और नवाब रईस ये सब तो लोगों पर शासन करते थे। तो इनकी जिम्मेदारी बनती है कि वे हिंदुस्तानियों को याद दिलाएं या लोगों के बीच जाके जनता को सजग करें। लेकिन ना उन्हें चिंता थी और ना हाकिम। हाकिम कौन है? अंग्रेजी अफसर, तो उन्हें भी कोई मतलब नहीं था। तो वे कह रहे हैं कि राजे महाराजाओं को तो अपनी पूजा यानी अपनी प्रशंसा करवाते रहना, अपने पूजा भोजन झूठी गप से छुट्टी नहीं, और हाकिमों को हाकिमों को कुछ को तो सरकारी काम घेरे रहता है और कुछ बॉल, घुड़दौड़, थिएटर, अखबार आदि में समय बिता देते हैं। और अगर समय बचा भी तो उनको क्या गरज है, क्या पड़ी है, उनको क्या मतलब है, उनका क्या हित है कि वे हिंदुस्तानियों का भला करें। आगे वे लिखते हैं, क्या लिखते हैं कि हम गरीब गंदे काले आदमियों, तो यही तो अंग्रेज लोग हमें समझते थे हिंदुस्तानियों को कि ये तो गरीब हैं, गंदे हैं, काले हैं। तो ये कह रहे हैं हम गरीब गंदे काले आदमियों से मिलकर अपना अनमोल समय खोवें, तो उन्हें क्या मतलब है, वो क्यों करना चाहेंगे। हिंदुस्तानियों को जो कुछ करना होगा वो अपने दम पर करना पड़ेगा, अपने आप में सजगता लानी होगी और अपने आप अपनी उन्नति के लिए रास्ते तलाशने होंगे। यही वे चाहते हैं। इस बात को कह के यहाँ पर व्यंग्य कर रहे हैं कि आगे वे कहते हैं कि, व्यंग्य करते हुए कहते हैं कि तुम्हें गैरों से कब फुर्सत, हम अपने गम से कब खाली। ये तो वही उदाहरण हुआ, चलो बस हो गया मिलना, ना तुम खाली ना हम खाली। तो एक शेर है, तो जिसे इसका यही है कि किसी को फुर्सत नहीं है, किसी से कोई मतलब नहीं है, कौन किसके लिए कर रहा है, सब अपनी अपनी दुनिया में मस्त हैं। आगे उन्होंने एक और उदाहरण दिया, तीन मेंढकों की कहानी का। तीन मेंढक एक के ऊपर एक बैठे थे। ऊपर वाले ने कहा जोक शोक, बीच वाला बोला गुमसुम, सबसे नीचे वाला बोला, सबसे नीचे वाला पुकारा गए हम। तो हिंदुस्तान की साधारण प्रजा की दशा यही है, गए हम। अब ये तीन मेंढक हैं कौन? बंदर नहीं, तीन मेंढक। तीन मेंढक हैं कौन? सबसे ऊपर वाला अंग्रेजी हुकूमत, ब्रिटिशर्स, जिन्होंने हमारे देश पर कब्जा कर रखा है। और बीच वाला मुगल मुगल्स, जिन्होंने हमारे देश में बाहर से आकर अपना कब्जा करना शुरू कर दिया। और हिंदुस्तान सबसे नीचे वाला मेंढक। तो हिंदुस्तानियों की सबसे ज़्यादा जो सबसे बड़ी बुराई ये थी कि यहाँ सब राजा, सारे राजा एक साथ नहीं आए, एक साथ मिलकर उन्होंने बाहर से आए दुश्मनों का हमला, दुश्मनों के हमले का मुकाबला नहीं किया, अपने अपने राज्य अपने अपने स्तर पर भी करते रहे। तो यहाँ हुई क्या हालत उनकी, पहले एक चढ़ के बैठ गया, फिर दूसरा चढ़ के बैठ गया, और हिंदुस्तान की साधारण प्रजा की दशा हो गई, गए हम। मतलब ये नहीं कि नीचे से निकल जाए, प्रयास नहीं करने, बस वहीं पे बैठे हुए हैं ये सोच के कि कोई करेगा, कौन करेगा। तो अब ये बता रहे हैं कि पहले क्या होता था, क्या शासन प्रणाली हुआ करती थी और किस तरह के आपने देखा होगा कि वर्ण व्यवस्था थी पहले, तो वह क्यों थी। ऐसे जातियों में नहीं बटा था, लेकिन काम के आधार पर लोगों के ग्रुप थे या वर्ण तय कर दिए गए थे, तो वर्ण व्यवस्था थी। तो एक जो समूह रक्षा करता था क्षत्रिय कहलाते थे, और जो पढ़ाया लिखाया करता था वह ब्राह्मण समाज कहलाता था। तो यहाँ अब आगे बता रहे हैं कि पहले भी जब आर्य लोग हिंदुस्तान में आकर बसे थे तो राजा और महा ब्राह्मणों ही के जिम्मे, उन्हीं के ऊपर यह दायित्व था कि देश में तरह तरह की विद्या और नीतियों को फैलाएं, फैलावें। और अब भी ये लोग चाहें तो हिंदुस्तान प्रतिदिन कौन का है, प्रतिचिन्ह बढ़े। अगर आज भी ये लोग चाहें, जो आ, उस समय के जो शासक हैं और उस समय के जो शिक्षा फैलाने वाले लोग हैं, जिनके ऊपर यह दायित्व है, अगर वे चाहें तो लोगों को शिक्षा दें और उन्हें रास्ता दिखाएं कि आगे किस तरह से बढ़ा जाए, उनकी क्षमता का पूरा उपयोग कैसे किया जाए। तो अगर ऐसा हो जाए तो हिंदुस्तान प्रतिक्षण आगे बढ़ सकता है, विकास कर सकता है। लेकिन नहीं, इन्हीं लोगों को सारे संसार के निकम्मेपन ने घेर रखा है। अब यहाँ पर भी थोड़ा उग्र हो गए हैं, उनके वे ये बताना चाह रहे हैं कि भाई देखो ये अब हद हो गई है निकम्मेपन की, अब इससे बाहर निकलो और अपने पाँव पे खड़े हो, अपने लिए कुछ करो। आगे वे कहते हैं, बौद्धरो मत्सरग्रस्ता अभवः स्मर दूषितः। अब इसका अर्थ यह है कि जो विद्वान हैं वे ईर्ष्या से भरे हैं, जो धनवान हैं उन्हें अपने धन का गर्व है। अर्थात जो विद्वान हैं वे तो अपनी विद्या के कारण अहंकार से भर गए हैं और जो धनवान हैं उन्हें अपने धन का अहंकार है। समर्थ राजा अहंकार से चूर हैं, विद्वान द्वेषयुक्त हो चुके हैं, प्रभावशाली लोग घमंडी हो चुके हैं। तो करे कौन साधारण प्रजा के लिए? हम नहीं समझते कि इनको लाज भी क्यों नहीं आती कि उस समय में जब इनके पुरखों के पास कोई भी सामान नहीं था, जो हमारे फोरफादर्स थे, पूर्वज थे, उनके पास कोई सामान नहीं था, तो उन लोगों ने जंगल में पत्ते और मिट्टी की कुटिया में बैठकर बांस की नलियों से जो तारा ग्रह आदि को वेद कर के उनकी गति लिखी है, वह ऐसी ठीक है कि 16 लाख रुपए की लागत के विलायती दूरबीनों से ग्रहों को वेद करने में भी वही गति ठीक आती है। और जब आज इस काल में हम लोगों को अंग्रेजी विद्या की और जगत की उन्नति की कृपा से, मीन्स लोगों ने जो साइंस की जो प्रगति हो गई है, विज्ञान के नए नए अनुसंधानों के कारण जो नए यंत्र मिले हैं, लाखों पुस्तकें तैयार हो गई हैं जिनमें इतना ज्ञान भरा है कि आप उनकी सहायता से आगे प्रगति कर सकते हैं, अपने अपने लिए नए रास्ते बना सकते हैं उनका उपयोग करके। लेकिन हम तो निरी चुंगी की कतवार फेंकने की गाड़ी बन रहे हैं। निरी मीन्स मात्र, जस्ट म्यूनिसिपैलिटी की कचरे की गाड़ी बन गए हैं जो कचरा उठा के फेंकने का काम करती है। और उस समय भारतेंदु भारतेंदु जी के समय कचरे की गाड़ियाँ जो होती थी, भैंसा गाड़ी होती थी, और जो धीमे धीमे चलती थी, कचरा उनमें भर दिया जाता था और फिर वो गड्ढे वड्ढे में जाके फेंका करती थी, तो धीमे धीमे चलती थी। तो उनसे तुलना कर दी है भारतीयों की।
और कहा है कि हम ऐसे हो, ऐसे हो गए हैं, जबकि हमारे पूर्वजों ने इतने कम साधनों में इतना ज्ञान अर्जित कर लिया था जो आज हमें इतने आधुनिक यंत्रों से जो ज्ञान मिल रहा है वो उसके बराबर का ही है। तो कह रहे हैं कि यह समय ऐसा है कि उन्नति की मानो घुड़दौड़ हो रही है। हर कोई आगे आगे आगे, हर देश आगे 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 बढ़ने की होड़ में लगा हुआ है। अमेरिकन, अंग्रेज, फ्रांसिस फ्रांसिस फ्रांस के लोग आदि, तुर्की ताजी सब सरपट दौड़े जाते हैं। सब लोग इस विकास की दौड़ में आगे, एक दूसरे से कंपटीशन लगा हुआ है। सबके जी में, सबके मन में यही है कि पाला पहले हम ही छू लें, पाला हम ही पहले छू लें, अर्थात प्रतियोगिता में हम ही अव्वल आ जाएं, हम ही पहले आ जाएं। जब दौड़ होती है तो एक पॉइंट होता है, उसको छूना होता है। तो वही बात कही है कि दौड़ इस तरह से हो रही है कि सभी में इतना जोश है और एक दूसरे से आगे बढ़कर प्रथम स्थान पाने की होड़ लगी हुई है। लेकिन इस समय हिंदू कठिया काठियावाड़ी खाली खड़े खड़े टाप से मिट्टी खोद रहे हैं, यानी दौड़ नहीं रहे, बस वहीं पे खड़े खड़े अपने पांव चला रहे हैं और मिट्टी खोद रहे हैं। इनको औरों को जाने दीजिए, जापानी टट्टुओं की, अब जापानी लोगों की मेहनत की, उनके परिश्रम की प्रशंसा की है कि कितने परिश्रमी होते हैं वे लोग। जापानी टट्टू को हाँफते हुए दौड़ते हुए देखकर भी इन्हें लाज नहीं आती। किन्हें? हिंदुस्तानियों को जो आलसी हो गए हैं। यह समय ऐसा है कि जो पीछे रह जाएगा फिर कोटि कोटि मीन्स करोड़ों, फिर करोड़ों उपाय किए तो भी आगे ना बढ़ सकेगा। इस लूट में, इस बरसात में भी जिसके सिर पर कमबख्ती का, कमबख्ती का अर्थात ये जो आलसीपन है, निकम्मेपन का जो छाता, इससे आप अपने आप को कवर करके बैठे हुए हो, इसका जो छाता है और आंखों में मूर्खता की पट्टी बंधी रहेगी तो उस पर ईश्वर का कोप ही कहना चाहिए। अगर व्यक्ति, हम गीता में भी पढ़ते हैं कि भगवान ने यही कहा कि अपने कर्म करो, कर्म इंसान को आगे बढ़ाता है। अपना अच्छा बुरा हम अपने कर्मों से ही बनाते हैं, अपने अपने भाग्य को हम अपने कर्म से बनाते हैं। तो ये कह के बैठे रहना वो हम तो अभागे हैं, हाँ हमारे ऊपर तो, हमें तो गुलाम होना ही था, हो गए, ऐसा नहीं है। तो भारतेंदु जी यहाँ साधारण जनता को ये बात को समझाना चाह रहे हैं कि आपको कर्म करना पड़ेगा। ये सोच के कि भी अरे अपने आलसपन का छाता ओढ़ के, यानी उसके आवरण में उससे अपने आप को छुपाते रहें और बैठे रहें, और बेवकूफ़ी, ये तो बेवकूफ़ी ही है कि
अपने आप को भाग्य के भरोसे छोड़ दिया। इंसान अपना भाग्य स्वयं लिखता है। तो यही कह रहे हैं कि इस बरसात में, इस लूट में, जहाँ अंग्रेज़ी सरकार, अंग्रेज़ी हुकूमत आपका पैसा लूट रही है, इस भारत भूमि को लूट रही है, और पहले भी लोगों ने लूटा जो बाहर के आक्रमणकारी थे, और तब भी नहीं चेते, तो अब तो चेत जाओ। ये जो बरसात हो रही है, ये जो मुसीबत तुम पर आई हुई है, उसमें भी आलसीपन का छाता ओढ़े हुए हो। तो वे लोगों को चेताना चाहते हैं, उन्हें सावधान करना चाहते हैं और कहते हैं कि अगर ऐसे अकर्मण्य बने रहे, काम नहीं करोगे, अपने पाँव पर नहीं खड़े होगे, अपनी क्षमता को नहीं पहचानोगे, तो ईश्वर का कोप भी बना रहेगा। ईश्वर तो उन्हीं की सहायता करता है जो स्वयं अपनी सहायता करते हैं, है ना। आगे वे कहते हैं कि मुझको मेरे मित्रों ने कहा था कि तुम इस विषय पर आज कुछ कहो कि हिंदुस्तान की कैसे उन्नति हो सकती है। भला इस विषय पर मैं और क्या कहूँ। वे कहते हैं कि भाई अब मैं एक श्लोक, वो एक श्लोक बताने जा रहे हैं और इस श्लोक के ज़रिए वे अपनी बात को स्पष्ट करना चाह रहे हैं कि अब जितना मैंने कह दिया उससे ज़्यादा और क्या कहूँ। अब श्लोक इस प्रकार है भागवत का। नृदेह माध्यम सुलभम सुदुर्लभम प्लवम सुकल्पम गुरुकर्णधारम मयानुकूलेन नभस्वतेरितुं पुमान भवाब्धिं न तरेत स आत्महा। भगवान कहते हैं, इसका अर्थ बताया है कि भगवान कहते हैं कि पहले तो मनुष्य जन्म ही बड़ा दुर्लभ है। हम जानते हैं कि न जाने कितनी योनियों में जन्म लेने के बाद एक मानव जन्म मिलता है, तो ये मानव जन्म पाना ही बड़ा दुर्लभ है, और जब मिला तो उस पर गुरु की कृपा और मेरी अनुकूलता, इतना सामान पाकर भी जो मनुष्य इस संसार सागर के पार ना जाए तो उसे आत्महत्यारा कहना चाहिए, अर्थात वह अपना आ, खुद का नुकसान कर रहा है। अगर उसे इतनी अनुकूलता, उसकी परिस्थितियां भी उसके अनुकूल हैं और उस पर गुरु की कृपा भी है, मानव जीवन मिलने पर और ये सब कृपा होने पर अगर अपने लिए इंसान कुछ नहीं करता है तो फिर वह अपना नुकसान खुद ही कर रहा है। वही दशा इस समय हिंदुस्तान की है। अंग्रेज़ों के राज्य में सब प्रकार का सामान पाकर, अवसर पाकर भी हम लोग जो इस समय पर उन्नति ना करें तो हमारा केवल अभाग्य और परमेश्वर का कोप ही है। अब यहाँ पर अंग्रेज़ों ने जो अवसर दिए थे, आपको पता होगा, जो अच्छे होते थे पढ़ाई में उनको अंग्रेज़ सरकार बाहर भी भेजा करती थी। बाहर का अर्थात, बाहर का कहने का मतलब है कि भारत से बाहर, विदेश में, इंग्लैंड में जाकर पढ़ाई करने की सुविधा देती थी और उन्हें वजीफ़े वगैरह भी मिलते थे। तो बहुत से अच्छे काम भी उन्होंने किए। वे चाहते थे कि लोग जो हैं, जो अच्छे
हुक्मरान थे, उन्होंने ये प्रयास किए कि लोग जो हैं वो शिक्षित हो सकें और बहुत सी जो कुरीतियाँ थी उन्हें दूर करने का भी प्रयास किया था। तो उसी बात को अब ये कह रहे हैं कि हमें अवसर मिल रहे हैं, लेकिन हम उनका लाभ नहीं उठा रहे। और जो व्यक्ति अपनी सहायता नहीं करता उसकी तो ईश्वर भी सहायता नहीं करता। इसीलिए इन्होंने कहा कि यह हमारा अभाग्य और परमेश्वर का कोप है, यही मान लो। अब आगे उन्होंने एक और बहुत ही सुंदर उदाहरण दिया है। क्या बताया है कि एक कहानी से सुनाइए कि सास के अनुमोदन से एकांत रस, एकांत रात में सूने रंग महल में जाकर भी, यानी इतने अवसर मिल गए एक दुल्हन को सास की आज्ञा पाकर। पहले ज़माने में होता है जब सारे जॉइंट फैमिली में रहते थे तो बहू कोई काम करने से पहले यहाँ तक कि पति के पास जाकर सोने के लिए भी उसे सास की अनुमति चाहिए होती होगी, भाई उस समय का ऐसा ही माहौल होगा। तो कह रहे हैं कि सास के अनुमोदन से उनकी आज्ञा पाकर एकांत रात में, अब देखिए अवसर, एकांत रात में सूने रंग महल में, रंग, बहुत दिन से जिस प्राण से प्यारे परदेसी पति, यानी ऐसा पति जो परदेश गया हुआ है और उसे बहुत ही प्रिय है, उससे मिलने गई है, उससे मिलकर वह अपने मन की बातें कर लेना चाहती है, अपने मन को संतुष्टि देना चाहती है। तो यहाँ लिखा है कि पति से मिलकर छाती ठंडी करने की इच्छा थी, परंतु लाज से मुंह भी ना देखे और बोले भी ना, तो उसका अभाग्य ही है। लेकिन वह अपनी लज्जा से शर्म के मारे कुछ बोल ही नहीं पाई, ना मुंह ना घूंघट उठाया उसने और ना मुंह देखा पति का और ना उससे बोल पाई। तो ये तो उसका अभाग्य है कि उसने अपनी तरफ से कोई यत्न नहीं किया। जिस कार्य के लिए वह वहां गई और वहाँ सारे अवसर होने के बाद भी उसको उसकी इच्छा के अनुरूप फल नहीं मिला, तो ये उसका दुर्भा अभाग्य कहा, कहा गया है, क्योंकि उसने अपने जतन ही नहीं किए, अपनी तरफ से प्रयास ही नहीं किए। और वह तो फिर कल परदेश चला जाएगा, पति चला जाएगा, तो आज उसके पास समय था, उसने उसका अवसर का लाभ ही नहीं उठाया। तो यही बात कहा है, यही बात कही है कि अंग्रेज़ों के राज्य में भी जो हम कुएं के मेंढक, काठ के उल्लू, मतलब लकड़ी से बना उल्लू, कुएं का मेंढक, कुएं का मेंढक क्या होता है? कुएं का मेंढक ये सोचता है बस यही दुनिया है, ये जो चारों तरफ इसके दीवार है और जिस पानी में है वो बस बस यही दुनिया है उसकी, उसके बाहर की दुनिया का उसको कोई ज्ञान नहीं होता। तो हम भी कुएं के मेंढक बने हुए हैं, काठ के उल्लू हैं।
पिंजड़े के गंगाराम ही रहें कि जो बोल दिया वही रट लिया, बाहर की दुनिया का पता ही नहीं है, बस वही दुनिया है। तो हमारी कमबख्त कमबख्ती फिर कमबख्ती ही है। अब ये बात क्योंकि कि हमारी जो ये मूर्खता है वो मूर्खता ही है, हम मूर्ख ही बने रहेंगे। अब आगे वे कहते हैं कि बहुत लोग यह कहेंगे कि हमको पेट के धंधे के मारे छुट्टी ही नहीं रहती बाबा, हम उन्नति क्या करें। अब बहुत से लोग ये भी कहेंगे भैया हम तो अपना दो वक्त की रोटी जुटाने में लगे रहे हैं और तुमको ये देश की पड़ी है, ऐसा कहते होंगे लोग। ये बातें सुन के कहेंगे आप तो बड़ी बड़ी फेंक रहे हो भाई, ऐसे ही बोलते हैं ना लोग यहाँ भी आजकल जब हमारे प्रधानमंत्री कुछ कहते हैं तो लोग कहते हैं अरे बड़ी बड़े फेंक रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जो कुछ बात कह रहे हैं वो मेरे ख्याल से आज से डेढ़ सौ साल पहले जो बात कही गई थी उनमें से बहुत सी बातें आज भी लागू होती हैं, क्योंकि हम भारतीय अपनी क्षमता का पूरा उपयोग नहीं कर रहे हैं, अपनी क्षमता को व्यर्थ गंवा रहे हैं। हमारा युवा वर्ग सबसे बड़ा जो युवा युवा शक्ति इस समय विश्व में भारत के पास है। तो बहुत लोग यह कहेंगे कि हमको पेट के धंधे के मारे छुट्टी ही नहीं रहती बाबा, हम क्या उन्नति करें, तुम्हारा पेट भरा है तुमको दून की सूझती है। ऐसा भारतेंदु जी के लिए कह देंगे भी तुम्हारा तो पेट भरा हुआ है इसलिए तुम्हें ये सब बातें सूझ रही हैं, दून की सूझती है, तुम्हें ये सब उन्नति और ये वो बातें सूझ रही हैं। यह कहना उनकी बहुत बड़ी भूल है। भारतेंदु जी कह रहे हैं, ये भारतेंदु जी कहते हैं कि ये जो बातें तुम कह रहे हो ये बहुत बड़ी भूल है। यह था इस पाठ का पहला भाग। आशा करती हूँ इतना आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगले भाग के लिंक के लिए आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।